तो दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगा यूट्यूब के कुछ बहतरिन आर्टिस्ट के बारे में अगर आपको कलर स्केच इस पसंद है तो ये चैनल आपके लिए बेश्ट है ये जो आर्टिस्ट है वो स्पेशली एक्रेलिक आर्टवर्क के लिए डेडिकेटेड है तो इस पर आपको बहुत सारे एक्रेलिक आर्टवर्क मिलेंगे ये जो है वो मेरी फैवरिट आर्ट चैनल है इसमें मिक्स मीडिया का यूज करके बहुत ही बहतरिन आर्टवर्क बनाए गया है अब आती है आर्ट अरेना जिनोंने दिखाया कि ओईल पिश्टल कलर का यूज करके भी कितने अच्छा आर्टवर्क बनाए जा सकते है ये आर्टिस्ट की पैंसिल पोट्रेट मेकिंग स्किल्स अलग ही लेवल की है उन्होंने जिस तरह से अपनी चैनल पे समझाया है वो बहुत ही बहतरिन है इस चैनल पे आपको बहुत ही क्रियेटिवस आर्ट दिखने मिलेंगे अलग-अलग फॉर्म के ये आर्टिस्ट को हम आज की जन्रेशन के पाबलो पिकासो कह सकते है क्योंकि इनके 3D आर्ट इतने रियालिस्टिक है कि हमें बिलीव ही नहीं होता कि ये ड्रॉइंग्स है नेक्स्ट है जॉन हैरिस ये 3D आर्ट बनाने में एक्सपर्ट है इनकी चैनल पे अच्छे-च्छे 3D आर्ट आपको देखने के लिए मिलेंगे अगर आप ओयल पेंटिंग का नौलेज पाना चाते हो तो ये चैनल आपके लिए बेस्ट है इस पे बहुत ही बेतरिन ओयल पेंटिंग आर्ट वर्क दिखाए गया है अगर आपको डिजिटल ड्रॉइंग्स बनाने में इंट्रेस्ट है तो ये चैनल आपके लिए बेस्ट है इस पे से आपको बहुत कुछ सिखने को मिल सकता है आर्टोलोजी ये चैनल के बारे में मैं इतना ही कहूँगा कि आप एक बार इस चैनल को जरूर विजिट करना डेविड जेजा आर्ट इनके कलर पैंसिल आर्ट वर्क्स बहुत ही बहतरीन बनाये हुए है डीपी आर्ट ड्राइंग अगर आप कुछ अलग तरह के आर्ट स्टफ को देखना चाते हैं तो ये चैनल को एक बार जरूर विजिट कीजेगा जो लोग वाटर कलर करना पसंद करते हैं उनके लिए ये चैनल बेस्ट है इस पर आपको बहुत अच्छे से एक्स्प्लेनेशन मिल जाएगा ये चैनल ऐसी है जिस पर कॉपिक मार्कर से अलग-अलग आर्ट वर्क्स बनाये गए है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्यू सो मच